ये गलत है कालीन।
वो बेचारा आदि।
हाँ, तुम्हें मैं बाद में बताता हूँ। अभी मुझे homework करने के लिए घर जाना है। बाय ईव।
आदि, तुम एक ही सेंटेंस बार बार क्यों लिख रहे हो?
ये मेरा homework है। मुझे ये सेंटेंस दस बार लिखना है। मैं तो थक गया लिख लिख कर। तुम मेरे लिए लिख दो ना Gogu.
तुम्हें कैसा लगेगा अगर मैं तुम्हारे सारे कुकीज खा जाऊं तो?
नहीं, मेरी कुकीज।
एग्जैक्टली, जैसे कुकीज तुम्हारी तुम मुझे नहीं दे सकते, वैसे तुम्हारा homework भी नहीं दे सकते।
हम्म, सही कहा तुमने। फाइनली मेरा homework हो गया। I hope Mrs Neera को ये पसंद आए। बाय Gogu, मैं स्कूल जा रहा हूँ। I hope आज मैं ईव को इम्प्रेस कर पाऊँ।
और वो तुम कैसे करोगे Aadi?
अगर Mrs Neera ने homework देख के मुझे अप्रिशिएट किया तो ईव इम्प्रेस हो जाएगी।
Good luck Aadi.
Good morning class, क्या सबने अपना homework किया?
Yes, ma'am.
कालिन, क्या तुमने अपना homework किया?
मैम, मैं करने वाला था पर।
मैम, वो सारी शाम खेल रहा था।
कालिन, homework करना इंपॉर्टेंट होता है, अगली बार भूलना मत।
Sorry ma'am.
आज मैं तुम्हें कुछ कूल सिखाने वाली हूँ। जब तुम अपना homework करते हो, तुम अपनी नोटबुक्स में लिखते हो, राइट?
Yes, ma'am.
क्या तुम जानते हो कि कंप्यूटर भी तुम्हारे लिए लिख सकता है?
कैसे मैम?
जब मैं तुमसे कुछ लिखने के लिए कहती हूँ, तुम नोटबुक यूज करते हो। बिल्कुल वैसे ही कंप्यूटर स्क्रीन पर लिखता है एक लैंग्वेज यूज करके जो Python कहलाती है।
आप कंप्यूटर को कैसे कहती हैं लिखने के लिए?
गुड क्वेश्चन Aadi. Python में हम print statement यूज करते हैं। मैं तुम्हें दिखाती हूँ।
Wow.
Ma'am, क्या हम कुछ भी प्रिंट कर सकते हैं?
यस Aadi.
मैम, क्या मैं एक बार ट्राई कर सकता हूँ?
हाँ कलीन।
क्या मैं ट्राई कर सकता हूँ?
यस Aadi. आधी, ऐसे दूसरों का मजाक बनाना अच्छी बात नहीं होती।
Sorry, ma'am.
तो बच्चों, print statement कैसे पावरफुल है ये मैं तुम्हें दिखाती हूँ।
मैम, ये तो इजी कैलकुलेशन है जो मैं भी कर सकता हूँ।
कालिन Python और भी डिफिकल्ट कैलकुलेशन सॉल्व कर सकता है। देखो ये। print statement और भी बहुत कुछ कर सकता है, पर हम कल के लिए बचा के रखेंगे, ओके?
हेलो दोस्तों, तो आज हमने सीखा कि कैसे print statement यूज करके हम Python में स्क्रीन पर कुछ भी डिस्प्ले कर सकते हैं। बस प्रिंट लिखो और कोट्स के अंदर कुछ भी लिखो, जैसे तुम्हारा नाम, अल्फाबेट या नंबर्स ऐड करो और आंसर स्क्रीन पर प्रिंट हो जाएगा। है ना ये बिल्कुल मजेदार?